अब हम नेशनल इंकम पर इंकम मेथड पर आचुके हैं जहां से अब हमारे नुमेरिकल स्टार्ट होंगे तो नेशनल इंकम को कैलकुलेट करने के अलग-अलग मेथड हैं नेशनल इंकम को कैलकुलेट करने के लिए इनकम मेथड chỉ मेथड और वैल्य एडिशन मेथड यह 3 मेथड हमारे होते हैं जिससे के अब निकम को कैलकुलेट कर सकते हैं कोई सावी method अगर आप apply करते हैं तो आपका result same ही आएगा तो यहां पर सबसे पहले हम discuss करेंगे सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो है हमारा income method जैसा कि नाम से ही clear income method से national income का calculation करना national income मैं domestic income की बात नहीं कर रहा हूं तो national income मतलब की हमारे जितने भी residents हैं हमारे उन सब की income का पता लगा करके उन सब की income का हम sum कर देते हैं मतलब हमारे जितने भी residents हैं जो वो earn करते हैं जो उनकी income है उन सब की income का अगर आप sum कर देते हैं तो जो result बनता है वो आपका national income बनेगा by income method सब की क्यूंकि आप income को लेकर क के चल रहे हैं अब आपके मन में कुछ सवाल आये होंगे कुछ सवाल ऐसे भी आये होंगे सबसे पहले इतना बड़ा देश और इतनी बड़ी जनसंक्षा 130 क्रोड की आवादी उसमें से बहुत सारे लोग होंगे जो कर जो कि कमाते हैं उन सभी लोगों के बारे में पता लगा कर पाएंगे आपके मन में एक सवाल है कि किस किस के पास कहां कहां जाकर के हम इंकम को हम कलेक्ट करेंगे तो इसके आंसर के लिए इसको सिस्टेमेटिकल और में अगर हम करेंगे तो यही चीज़े हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगी तो सिस्टेमेटिकल और की मैं बात क कर रहा हूं मैं उसको फॉर्मेट नाम दे रहा हूं पहले मैं आपको फॉर्मेट समझानाज़ता है कि हम कैसे सभी लोगों की income का calculation करते हैं आई देखते हैं अब ज्विते मैं आपको यहीं कि मैप income सरकार के पास में, सरकार को कैसे पता होगी, मैं कितना earn करता हूँ, एक छोड़ा सम एक्जामपल देता हूँ, पहला सवाल तो आपको यही मन में आये न, किसा सरकार कैसे पता लगाएगी, कि भी आनन सर कितना कमाते हैं, अब आनन सर जरूरी कि सरकार को सही आए, अपनी बता मालें कि आपकी फीज 2,000 रुपे है, एकनामिक्स की, ठीक है, जब आप फीज पे करते हैं, तो हमारे पास में फीज इतनी नहीं आती है, हमारे पास में 20% GST, ये कट जाता है, 200 रुपे सरकार, जब भी आप पे करते हैं, 200 रुपे माइनस करती सरकार, हमारे अकाउंट में, यह जो फीज से यह अठारा सु रुपे आते हैं पर बात समझे क्लियर है इवन जब मैं आपको बात करता हूं जब भी मैं जब मेरी सेलरी जैसे कि मानलो कहीं भी सेलरी मैं आन कर रहा था मानले जिए कि अभी कुछ समय पहले ही मैं आनकेडमी पर फिर दो लाक रुपे सेलरी था मिपैं ठीक है यहां पर होता था यहां पर उसमें उसमें टीडियेस कहते हैं जो सैलरी ओती है Master classical टी भी इत करदी करदी आबता तो बच्चे पैसा है हमारे खाथे में बाद में आता है बने सरकार को खबर चल जाती है कि यह पैसा आ गया है उस सरकार टेक्स को डिडेट कर देती है तो हर पैसा टेक्स के प्रोसेस से पूरा होगर कर निकलता है तो इसी तरीके से सरकार को पता लग जाता है कि भाईया कौन कितना कमा रहा है क्लियर है जी? अब आपके मन में एक सवाल ये भी होगा मुझे पता है क्या? इसी कोशिन से रिलेटिड होगा हाँ जी तो चलिए बात करते हम इंकम मेथड की तो इंकम मेथड में मैंने आपको कुछ फॉर्मिट की मैं बात करूँ है सबसे पहले आप इस बात को समझ लीजेगा कि नेशनल इंकम का मतलब क्या होता है? नेशनल इंकम का मतलब क्या होता है? नेशनल इंकम को हम क्या लिखेंगे? जब कुछ भी मेंशन नहीं हो सरफ नेशनल इंकम तो नेशनल इंकम को हम कहते हैं एननपी एट एफसी पेरी बात ध्यान रखेगा सरफ बोले नेशनल इंकम काल्कुलेट करो तो इट मींस क्या आपसे पूछ रहा है आपसे पूछ रहा है NNP at FC होता है national income का मतलब, ठीक है जी, आप देखेगा, सब कुछ पूरा-पूरा आ रहे हैं, हाँ, what is the income method, income method क्या है, तो income method में हम क्या करने वाले हैं, जितने भी हमारे residents होंगे, सब के income का हम sum कर देंगे, और जो रिजल्स आएगा वो बाइ इंकम मेथड से है, नेशनल इंकम आएगा, income method measures national income from the perspective of factors income, under this method, incomes received by all the residents, all the residents of a country for their productive service during a year are added, देखेगा, अब मेरी बास समझेगा, अगर कोई मांग करके अपना गुजारा करता है, दान दक्षना से अपना गुजारा करता है, मांग करके अपना कोई गुजारा करता है, तो उसको उसकी income नहीं कहेंगे, इस बात को समझेगा, clear है, अगर मैं हूँ, मैं आपको service दे रहा हूँ, मलब कोई काम कर रहा हूँ, बदले में मुझे पैसा मिल रहा है, तो ये income है, म क्योंकि उसकी वो transfer income हो गई, हस्तानंतरन आई हो गई, clear है, क्यों, क्योंकि उस income के बदले किसी भी तरीके का कोई goods and services का प्लक्षन नहीं करके दे रहा है वो, बदी बात समझे, और national income में शामिल कर लेंगे, तो income तो जादा हो जाएगा, good services कम हो जाएगा, बदी बात समझे कर रहा है, of a country for their productive service during a year are added up to obtain the national income, according to this method, all the incomes that occur to the factor production by way of the wages, profits, rent, interest, etc. are assumed to obtain the national income, तो यह meaning है national income को, खिर मैं आपको सी यह डिरेक्टा, format पर लेकरा, आता हूँ, देखिएगा, national income का format क्या है, अब आपके मन में सवाल है सर, कैसे, किस के घर जाएं, किस के पास जाएं, उसके लिए format पढ़ लीजिए, format से कहीं जाने के जोड़त नहीं पड़ेगी, आपको पता है कि कैसे हमें national income को add करना है, मैं आपको calculate भी करके दिखाऊँगा, ठीक है पहले यहां देखिएगा, explain the components of factor income, तो यहां पर सबसे पहले मैं national income की बात कर रहा हूँ, तो यहां पर देखिएगा, compensation of देखिएगा, एक format आप धाने केगा, इस format को हम जो है, यह हमारा जो format में पढ़ा रहा हूँ, यह आपको NDP at FC निकाल करके देगा, अगर आप इस format को apply करते हो, clear है, NDP at FC याई गा हूँ, NDP at FC का format दे रहा हूँ, क्या? Compensation of Employees Compensation of Employees तो Compensation of Employees क्या होता है? इसको हम जो है C से Compensation उसे Off इसे Employees तो Compensation of Employees क्या होता है? कि Employee हमारे पास में आ करके कुछ काम करते हैं कुछ Factor Services देते हैं और इसके बदले में हम उसको Compensation देते हैं तो Compensation of Employees क्या होता है? उस बात का अब समझीएगा Composition of employees में क्या-क्या आता है जैसे कि Composition of employees में आता है wages and salary in cash जो कि मुझे मेरे हाथ में तंखा मिला इसे हम क्या बोलते है wages and salary in cash Composition of employee देखिएगा मैं Composition of employee की बात कर रहा हूँ मान लिजे मुझे cash जो पैसा मिला वो मुझे 20,000 रुपीस मिला cash salary चीक है इसे हम क्या बोलते है इसे बोलते है wages and salary in cash अब साथ साथ में सिरफ 20,000 रुपे ही नहीं मिलते है मुझे जो है वहाँ पर रहने के लिए घर और खाने पीना वो भी मेरे company ही arrange करके दे रही है clear है तो उसका खर्चा जो है रहने का 10,000 रुपे खाने पीना मेरा 15,000 रुपे तो मतलब चलिए तो 25,000 रुपे company ने afford करा जा फिर मान लिजिए कि 10,000 रुपे company afford करती है clear है तो इसको हम बोलते है wages ये तो आपके पास में क्या है इसको बोलेंगे wages and salary in cash इसको ये बोलते है और हम इस 10,000 को बोलेंगे क्या wages and salaries in kind wages and salary in kind बोलेंगे इसको हम clear है जी बेरी बात समझे तो composition of employment सरफ cash ने kind भी ये पैसा आप देखिएगा company किसे को 10,000 चलते फिर ते किसे को दे देगी क्या कि लो भई है 10,000 ये company तरफ से नहीं जो employee काम करेगा उसी को उपर खर्च कर रही है तो composition of employee में ही आता है ये तो 10,000 अब आपके पास में इसके साथ साथ में जो है पैंशन क्लिए पैंशन भी गवर्मेंट पे करती है इसे यहां पर दीखेंगा क्या income method में क्या कहता है सबसे पहले आपसे wages and salary in cash it includes all the monetary benefits like wages, salary, bonus, dearness, allowances, commission etc. जो cash मिलता है और इसके साथ साथ हमारा क्या रहता है wages and salary in kind it includes all the non-monetary benefits like the rent fee, home etc. clear है और दो हो गया और employer's contribution to social security scheme यह क्या होता है employer contribution to social security scheme यह क्या है देखिए जनरली क्या होता है अगर private sector में ऐसा देखने को तो बहुत rare मिलता है but government sector में ऐसा देखने को मिलता है ठीक है इसको क्या होता है जैसे मान लिजी कि आप government job में लगते हैं किसमें पीटा आज के time पर रहे न एक MTS की vacancy निकली हुई है सरकारी नोकरी निकली हुई है SST के set पर जाएगा MTS की vacancy निकली हुई है MTS की vacancy क्या होती है एक pion की vacancy होती है पानी प्लाने का काम होता है प्लासी की नोकरी होती है जब फिर उसे थोड़ा सक post अगर आप अच्छे qualification है ग्रेजवेट है तो आपको जाइड साथ ये काम नहीं दिया जाएगा आपको फाइल वगरे मैनेज करने काम दिया जाएगा तो एक बहुत low level की job होती है MTS की जो निकली हुई अभी लेकिन 30,000 रुपे से इसकी starting है पहले मैने की salary ही 30,000 रुपे है और दो साल में promotion हो जाएगा तो आप उस category से बहार निकल जाएगे और आपकी तनखा जो है दो से तीन साल में 2-3 येर आपका लग जाता है यहां MBA वाला 20,000 रुपे के लिए इंट्रिवी दे रहा है 3-4,000 राउंड एक राउंड, दो राउंड, टीन राउंड, चार राउंड, पांच राउंड क्या हुआ क्या हुआ आपका selection हो गया आपका permanent letter salary कितने 13,000 रुपे यहां देख लिए आज के टाइम में जो समझदार लोग है न बहुत सबसे पहले जब तक उसके पास में age है वो पहले सरकार नोकरी अफट लगाता है जब age नहीं है तो private तो कर लेंगा जम वर्जे यार कहां भाग रही है private नोकरी clear है जी तो यह मैं आपको समझा रहा हूँ कि यहां पर क्या होता है कि 30,000 रुपे salary आपको मिलता है अब 30,000 रुपे salary आपको है तो मान लो सरकार ने क्या करा और 30,000 रुपे salary तो यह प्लस में 2000 सरकार काटती है ठीक है PPF के नाम से Provident Fund के नाम से 2000 रुपे सरकार ने काटा क्यों काटा सरकार ने 2000 रुपे अपने पास सरकार क्या कहती है अपने employee को भई आप लोग जोड़ के चलोगे या जोड़ के नहीं चलोगे पता नहीं फिर बुढ़ापा आएगा जब आप हमारे हाँ से रिटायर होकर के जाएंगे तो खाली हाथ आप जाओगे तो हमें भी बड़ा बुरा लगेगा क्योंकि आपने पूरा जीवन हमेरे काम पर दिया है तो आप के जा रहे हो तो खाली हाथ नहीं जाना चाहिए तो हम आपका ही पैसा आपके सेलरी पे कुछ अमाउंट काट करके अपने पास में रखते हैं जिससे के आप 30 साल की सर्विस करोगे तो आपको कंपाउंट इंटरस्ट के साथ में ब्याज के साथ में इतने सालों का जितना पैसा तिस साल दो रहेगा हम आपको पैसा बापस रिटर्न करेंगे तो लेकिन तरकार बोलती है यह तो हमने आपका दो जार रुपे काटा है ना तो प्लस दो हजार रुपे हम मिलाएंगे भी अपनी तरफ से और आपकी जो सेविंग में चार हजार रुपे चला जाएगा क्लियर है हर महीने इसी चार हजार को क्या बोलते हैं इम्प्लोइरस जो काम पर रगता है उसका काट्रोबीशन एंट वूचल स्चीरिटी स्कीम सोसल स्चीरिटी मिल पाए इसको आने वाले टाइम में तो इसको इसीच को इस चार हजार को नहीं इस दो हजार को बोलती हम सौरी चार जार को नहीं कहते हैं यह तो चार जार में दो जास उसका खुद का ही है दो जार का जो contribution इसने अपनी तर से करा यह employer contribution to social security scheme है clear है जी मेरे बात समझे यह भी चलते फरते किसी को भी नहीं मिल जाता है जो काम करेगा उसी को मिलेगा ना जो government employee होगा तो यहां पर यह क्या है यह भी composition of employee में आ जाता है तो composition of employee में कितने points होगे है दान सुनिएगा तीन point salary and wages in cash repeat कर रहा हूँ salary and wages in cash second salary and wages in kind and third employer's contribution to social security scheme तो तीन तरीके के चीज़े भी तक आपके पास में आ चुकी है clear है और यह यह जो आपके पास में तीनों मिल करके आपका इस पर एक point miss है missing है pension old age pension नहीं old age pension नहीं वो pension जो कि दो pension होते है विर्दवस्ता pension ठीक है न विदवा का pension वो pension नहीं वो जो employee को मिलता है जब काम चोड़ने के बाद उस pension की मैं बात कर रहा हूँ तो यह चार चीज़े मिला दोगे न तो इन चार चीज़े को हम क्या बोलते है composition of employee बोलते हैं तो बीस जार रुपे तो भी यह तन खाय दस जार रुपे तो भीया क्या है जो है वह इन-kind हो गया दो हजार रुपे composition of employee है ठीक है तो इस तरीके से composition दो जार रुपे आपको contribution of employer है कुल मलाकर के 30 और 32,000 रुपे composition of employee माना जाएगा उस employee को जो है 32,000 रुपे दिये जा रहे हैं मेरे बात समझे अगर एक बात धान कीगा पानी पिलाने के लिए पढ़ाई का क्या काम एक बच्चे ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि पानी पिलाने के लिए पढ़ाई का क्या काम पढ़ाई का काम जो है ना पानी ना तो पिलाने के लिए है और नहीं तो कमाने के लिए है अब A plus B के whole square का भी कोई काम नहीं है आपके कमाने में तो पढ़ाई का काम तो ना तो किसी को पाने पलाने में है ना तो कुछ आपका कमाने में भी कोई काम उतना नहीं है पढ़ाई का काम होता है आपके वहवार में आने के लिए आपको वहवारिय के लिए, आपके सोचने और समझने की शक्ति को बढ़ाने के लिए जापर आप सोच समझ सकते हो, आप दूसरों से अच्छा वहवार कर सकते हो आप इतने समझदार बन सकते हो कि अगर आपको कुछ भी अगर आपके पास में नहीं है तो आप मायूस ना हो कि मैं तो सबसे नीचा हूँ और अगर आपके पास में कुछ आ जाए तो आप इतने खुछ भी ना हो कि मैं तो बाकियों से उपर हूँ इस समझ को पैदा करने के लिए ही पढ़ाई का योगदान होता है और एक MTS की जॉब में अगर इस तरह की 10th pass qualification मांगते हैं इसमें graduate और 12th भी नहीं मांगते हैं जो 10th pass आउट है वो भी इस form को fill कर सकता है ठीक है लेकिन आगे जो आपको job जो आपको वहाँ पर मिलेगा जो सि स्वी ही पास है और वो qualify कर गया exam तो उसको जो है एक तरीके से प्योन का ही काम समालना पड़ेगा लेकिन कोई graduate है और उसने इस exam को qualify कर लिया है तो उसके qualification को देखते वे उसको file update का file का या system पर data record करने के काम में उसको रख दिया जाएगा तो जो काम को जो सोपा जाता है व हमारे पास में कितने पॉइंट से जल्दी से बताए कोई क्लिप आप response करें तो composition of employee में पहला point हमारे पास में क्या जाता है wages and salary in cash wages and salary in kind employer contribution to social security scheme clear है समझे और आपके पास है pension तो चार चीज़े आपको मिलकर के क्या बना देती है composition of employee बनाती है एक बात धान दखिएगा अगर आपको composition of employee दे दिया गया है और बाकी दो तीन चीज़े भी दी गई है तो इन दोनों तीनों को कोई role नहीं है सीधा आप composition of employee उठा लेंगे मेरी बात समझे या नहीं समझे तो क्या pick करोगे बात समझे रहे हैं क्या बता रहा हूँ मैं आपको कि अगर आपको composition of employee दे दिया जाए तो बाकियों के require composition of employee कैसे बनता है वो बता है मैंने तो point number first plus point number two plus point number three and plus point number four मैं लिख दिया इसको ओलेड़े क्या wages in salary in cash, wages in salary in kind, employer contribution to social security scheme and pension इन चारों को मिला करके क्या बनता है composition of employee बनता है अगर आपको composition of employee already given है तो इन में से किसी की भी कोई भी need नहीं होगी मेरी बात समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं सिधा आप पर कर लोगे composition of employee और एक बात धान लखेगा कि अगर आप composition of employee नहीं दिया हुआ है और दो ही चीज़ दी हुई है कोई बाकि दो कर लीजिए मतलब हो है ही नहीं मेरी बात समझे ही नहीं समझे कुछ होड़ी बात बता रहा हुआ इसका दानक नहीं आपको अब आपको मालो कि वेजिस आपको composition of employee दिया हुआ है 50,000 रुपए और आपको wages in cash दिया हुआ है 10,000 रुपए तो इसका मतलब यह नहीं कि आप 60,000 लेके बैठ दो बिलकुल नहीं composition of employee में ही सब कुछ include जाता है तो बस आप क्या करोगे आप 50,000 रुपए ही आप लेकर के बैठेंगे इसका फिर कोई रूली है यह useless information है आपके लिए बास समझे नहीं समझे बात तो को समझ पा रहे हो clear है भाई कोई doubt किसी बच्चे को चलिए है तो यहां पर हमने पहला पॉइंट पड़ लिया है एंडीपीट एफसी को निकालने के लिए फर्स पॉइंट क्या चाहिए हमें हमें फर्स पॉइंट ची कंपशिंट हो इंप्लोई अगर वो डिरेक्ट देते तो बहुत अच्छी बात है सोने पर सोहा गया उससे कोई ब रखता हूं तक आपको लर्ण करने में इसी रहे है हां जी ऑपरेटिंग सर प्लस ऑपरेटिंग सर प्लस पॉइंट नमर टू पर में आ चुका हूं ऑपरेटिंग सर प्लस चाहे ऑपरेट करने के बदले में किसी चीज को जो आपको मिलता उसको हम क्या बोलते हैं ऑपरेट बिल्कुल सही आप देखिएगा इनका सचीन अरोड़ा जी का एक क्योशन है कि सर आपने national income calculate करना सिखा रहे थे और national income का मतलब आपने कहा था कि NNP at FC होता है लेकिन आप तो हमें NDP at FC का format बताएं लग गए बच्चे पहले हमें NDP at FC देखिएगा आपसे पूछूँगा मैं N NNP at FC बताओ क्या है national income लेकिन अगर मैंने आपको NDP at FC आपने calculate कर लिया तो क्या इसमें changes करके आप NNP at FC नहीं निकाल सकते हो तो बस पहले हमें NDP at FC निकालना होगा income method में सबसे पहले यही निकलता है उसके बाद changes करते हैं अफिरेम स्कॉम NNP at FC पर लेकर कर जाते हैं या आगे सवाल है आगे मैं आपको और अच्छे से clear करूँगा तो इसमें बस क्या करना है मुझे यह find करना है यह मेरे पास में given है कि निकालना में सखा ही रहा हूँ आपको तो पहले letter same है दूसरे letter के लिए NFI यह इसमें होता है तो plus क्या कर देना है बस आपको NFI यह कर दोगे तो देन आपके पास में आप आ जाओगे अपने national income पर NNP8 FC पर तो यह बात का काम रहेगा हमारा अभी पहले हम क्या सिखेंगे पहले हमें NDP8 FC निकालना आ जाए ठीक है जी तो हम बात किसी कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं यहाँ पर operating surplus की यह क्या होता है अब आप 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 सबके income पूछने के लिए मैं चलो ठीके जाओ तो सर मैं ऐसे लोगों को ले लेता हूं जो कि वह सबसे पूछता आपकी तनका कितनी है तो उनकी income को ले लेते हैं अगर हम तो यह हो गया वेजी सेलरी इन कैश हम बताएंगे कि वह नेशनल इंकम निकाल लिया निकाल लिया मदला आप नहीं कमाता तो हूं मैं वो तब कैश पर कुछ नहीं आता है मेरा रहना खाना फीना सब कंपनी करती है तो भीया वह वाली आंदनी तो आपकी रहे गई ना में सोगी ना तो इसलिए आपको वेजी सेलरी इन काइंड भी तो पकड़ के चलना था मेरी बात समझे यह नहीं समझे तो इन सभी पॉइंटों को लोगी तो सबकी इंकम आपके आ जाएगी अब आप होगे मैंने कंपशिशन ऑफ एंप्लोई ले लिया वेजी सेलरी इन काइंड भी ले लिया और मैंने एंप्लोयर कंट्रिविशन टू सोचल सेक्रिटी स्कीम बीले लिया और मैंने फैंड़र मिले लिए कुछ लोगों से आंदर नहीं पूचितना कम आते हो वह कहता अपके क्या पूंट्रिविशन नहीं उट्यां सब्वार को कई तो फिर आपको फिर बदले में एक टाइम पर पैंशन मिल रही है तो this ch 어쩌 अगर सब आपको जो है इन ऑन पड़ेगा ẩब हर एक जिए पर जाना पड़ेगा ii cents को देखना पड़ेगा तो आप in-कvacasty करना है इनकाइन काइंन हाले कांड कंट करना है एंप्लूर कंट्रेगिशन कंट करना है और आपको आपको pension count करना है तो अब आप चारों करने के वाद आप कहते हैं भाईया मैंने तो national income calculate कर लिया मैंने सब को ले लिया सारे गिन लिये लोग रहते हैं अब हे आको बहुत लोग कोन रहते अंगे जरब पता करो आप एक है वेक्षत के पास बेजिन सेलरी का इन कैश कहा क्या कुछ भी नहीं लिए अच्छा इंपलॉयर कांटर्बिशान कुछ भी नहीं है अच्छा पेंशन नहीं वह भी अपने property से income आती है, rent के तोर पर income आती है मुझे, rent मुझे मिलता है, income from property, तो operate, कोई चीज मैंने operate कर रखा, उससे income आती है, तो आपने तो ऐसे लोगी income को देखा ही नहीं है अभी तक तो, तो इसलिए operating surplus में क्या होता है, कि कोई चीज आप operate कर रहे हो, उसके बदले में आपक कर सकते हो, एक क्या, एक income from property, एक property को operate करने के बदले में आपको income मिलता है, और एक income from entrepreneurship, या तो आप business operate कर रहे हो, अगर आप property अपरेट कर रहे हो, तो आपको rent मिलता है, royalty मिलता और interest मिलता है, अगर आप property को अगर आप operate कर रहे हो, तो देखिएगा, income from property क्या होता है, आपने या तो आपकी property में या तो आपने किसी को लेंट दे रखा तो रेंट मिल जाएगा अगर आपने अपनी गुडविल किसी को दे रखी है तो आपको स्कुर्द ले रोयल्टी मिल जाएगी क्लिर है देखेगा ऐसी चीज़ को किराय पर चड़ाना जिसको देखा चुआ जा सकता है उसको कर लो तो लेकिन वह ऐसे तो करने हैं तो हम उसके लिए क्लेम कर देंगे तो वह हम से क्या कहेगा सर हम आपके जो है हैं तो फिर हम कहेंगे वसे अभी तक हमने किसी को भी कोई भी फ्रेंचाइसी आल ओवर इंडिया लेवल पर हमने बिल्कुल भी नहीं दी है 100% हमारे पास में हमारे कंट्रोल में ही है क्लियर है समझें अगर इस नाम से कोई भी खुला हुआ है आसपास या जो भी कुछ कहते हैं वह फ्रोड है ठीक है जी आई देनी सिट्विशन आती रहती है लेकिन मान ले लो इतने रिपश्टी हो गया तो इंकम फ्रोड प्रोपर्टी से क्या-क्या इंकम चांटी रोसकता है रेंट हो सकता है और अगर अगर मैंने किसी को केपिटल दिया तो उससे क्या मिलेगा मुझे इंटरस्ट मिलेगा तो बहुत सारे लोक ऐसे भी होगे जो रेंट से earning कर रहे हैं कुछ ऐसे लोगों जो रोल्टी से earning कर रहे हैं कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कि interest से अपना गुजारा कर रहे हैं clear है तो यह भी तो income का part अगर आप income ले रहे हो तो क्यों आप सरफ salary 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 कर रहे हो क्योंकि income from property और income from entrepreneurship से भी तो आता है it means operate करने के बदले में इंकम जानेट होता है अगर आप यह सोच रहे तब तक कि सबकी income सम कर लो पर सबकी income मतलब सबकी salary salary तो एक employee की होती है पूरा भारत employee थोड़ी है मेरी बात समझे वो तो सरफ first point था जहां पर आप employee पर focus थे अब आप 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 आजाए यह operating surplus पर और हम यह जो अपरेड करने income from property and income from entrepreneurship income from property में क्या आती है rent royalty in interest और income from entrepreneurship में क्या आता अभच्चा बच्चे मैं क्या करता हूँ प्रॉफिट मुझे हुआ एक लाग रुपे का ठीक है जी मैंने इस पर क्या करा कॉर्पोरेट टेक्स पे कर दिया 20,000 रुपे कितना बचा 80,000 रुपे क्लियर है यह 80,000 रुपे उसके बाद फिर मैंने अगरा मैंने फिर रिटेन अर्निंग मतलब अंडिस्ट्रिबिटीड प्रॉफिट मतलब की रिजर एक ऐसा पैसा प्रॉफिट जब भी होता है पहले तो टेक्स भर देते हैं उसके बाद जो बसता है तो सारा का सारा हम खर्चार नहीं कर देते हैं कुछ पैसा प्रोविजन मना करके रख लेते पैसा की वक्त पर कंपनी को काम आएगा बात कंपनी से लिटीड है ना इंटेप्रिनोर्शिप तो कंपनी के भविस्टे में कुछ पैसा रिस्क की टाइम पर कुछ काम आ जाएगा तो मानलो इसमें से मैंने 10,000 पर रख लिया कंपनी के नाम पर बचा कितना बचा मेरे पास में 70,000 रुपए क्लियर जी इस 70,000 को मैं क्या बोलूँगा 70,000 को मैं बोलूँगा डिविडेंट इसको हिंदी में कहते हैं लाभांश ठीक है जी क्लियर है प्रॉफिट इसको हिंदी में बोलते हैं लाब क्लियर है इसको हम हिंदी में बोलते हैं निगम कर ठीक है और रिट अवित्रित आए ठीक है ना अवित्रित आए तो देखेंगे यहां पर तो मेरा प्रॉफिट एक लाख रुपए है कोर्फुरेट टेक्स मेरा बीस जार रुपए है और मेरा डिविडेंड जो बटेगा वह यह बटेगा सत्तर जार रुपए मेरे बात समझे तो अब आप एक बात देखेगा जरह बताएं मुझे कि टिविडेंड केतना है जो है जिए अलग पेच सबस्कालु साइसकों डिविडेंड के तना है डिविडेंड मेरा मेरा जो agenda वह में सक्र लाशार रुपए तक टलेर अब बताए जबताएं मेरा जो है रीटेर्टेन अर्निंग आंडि बीस जार रुपाय, clear, जब आप इन तीनों को add कर दोगे न, इन तीनों को जब आप आप कर दोगे, तो जो आपका result आएगा न, जब आपका result आएगा, इस result को ही हम क्या कहेंगे, इसी को हम बोलेंगे profit, तो पता लगा profit का formula क्या हुआ, तो profit equals to, profit equals to, अगर profit सीधा सीधा दे दे तो अच्छी बात है, अगर नहीं दे तो profit को ऐसे create करोगे, इन तीनों को add करकर profit बना जाएगा, अगर profit भी दे रहा है, साथ में इनमें से कोई जानकारी भी दे रहा है, उन जानकारी से कोई मतलब नहीं है, जो मेरा काम ता profit का, तो profit आई गया है, तो बाकी के पीछे जाने के जुरत नहीं है, अगर profit नहीं है, तो इन तीनों से बनाओगे, तीनों नहीं है, तो दो हैं तो दो से बना लोगे profit, समझे या नहीं समझे, clear है जी, तो profit को समझे, तो operating surplus, तो किते चीज़े को operate करते हैं, income from property, like rent, royalty and interest, and income from entrepreneurship, like profit, and profit equals to corporate tax, undistributed profit and dividend, clear है जी, बास समझे में आया या नहीं आया, बताओ जी, हाँ, operating surplus तो हो गया हमारा, अब ये एक एक points को clear कर रहा है, मैंने यहां पर, मैंने profit को अच्छे से define कर रहा है, कि corporate tax होता है, dividend होता है, और retained earning होता है, मैंने आप आप मुझे कहरते हैं, ठीक है सर, आपने सब को ले लिया, जो लोग नोकरी पे काम कर रहे हैं, कोई पेशेदार है, उनकी आपने बेजीन सेलरी, इन cash वालों की ले लिया, kind वालों की भी ले लिया, आपने employer contribution में ले लिया, और आपने pension जो pension पे हैं, वो अपने उनका भी ले लिया, सर अगर यह नहीं थे, तो आप compassion of employee था, तो आपने direct वोई ले लिया, इन चालों की फिर कोई requirement ही नहीं थी, ठीक है सर, आपने सभी कमाई करने ले लिया, और सर आपने तो उनको भी गिन लिया, जो कि operate करने के बदले में income अर्ण कर रहे थे, like property से, जैसे कि कोई land से rent कर रहा है, कोई goodwill के बदले में morality ले रहा है, या फिर कोई जो है, वो interest अर्ण कर रहा है, तो आपने इन सब की इनकम ले लिए, इवन आपने entrepreneur की इनकम ले लिए, सर सब की income आ गई, लगे मेरा सवाल अभी भी वह ही है, कि सर जो ready पढ़री वाले जो बिचारे कमाते हैं, उसके आये का तो पता कैसे लगेगा, एक company है, वो तो रईशनर होती है, इसको टेक्स बगरा करता है, सरकार को पता बता है किस पर कितना टेक्स लग रहा है, clear है, rent भी रहता है, तब का हिसाब किताब रहता है, government के पास पर, लेकिन इनकी income क्या है, तो ऐसी लोगों की income का accurate बिलकोल अन्दाजा नहीं लिया जा सकता है, इसको सिरफ एक estimation नहीं लिया जा सकता है, इसलिए इसको हम क्या बोलते है, mixed income बोलके नाम से जाना जाता है, कि एक estimation, एक idea लिया जाता है, वो mixed income हो गया, जो कि self employed लोगों होते हैं, जो अपने आप खुदी काम पर रख ले देते हैं, या फिर proprietorship में जो काम करते हैं, मतलब sole proprietor आप बोल सकते हैं, मतलब एक single individual आप जो है seller बोल सकते हैं, ठीक है जी? क्लेर है बच्चे? सब्ज़ में आ रहा है या नहीं आ रहा है बताओ जड़ा? तो अब आप इस चीजों को अगर आप add कर दोगे, तो मैं यहाँ पर आपको NDP FC का direct आपको एक बात बता देता हूँ, आपके paper में न, बच्चे कई बार ऐसे सवाल बहुत बार आये हैं कि explain the method of the national income and income method, आपको income method को बोलेगा बताओ, तो income method में आपको क्या करना पड़ेगा? पर आपको NDP FC का format लिखना पड़ेगा, वही जो मैंने लिखवा है, then summarize करते हैं, क्या के रहता है? मुटा मुटा composition of employees, अगर direct है, बहुत अच्छी बात है, नहीं है, तो बना लोगे चार item को जोड़ करके ठीक है, rent and royalty, यह एक ही चीज होती है, दिया तो अच्छी बात है नहीं है, तो आप बना लीजिएगा, इससे क्या जाएगा आपका? NDP at FC आपका आजाएगा, ठीक है जी? clear है? अब आप क्या करने वाले हैं? NDP at FC आपके पास में आगया, आपको मैं find क्या करने के लिए कह रहा हूँ? find करने के लिए कह रहा हूँ, मैं आपसे NNB at FC ठीक है, और आपके हाँ में क्या आगया? आपने क्या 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 लिए? NDP at FC निकाल लिए, जो चीज फाइंड करने हैं लेट पर और जो चीज आपको गीवन है वो राइट पर, मैंने क्या सिखा है था? करने के लिए कर दोगे, तो प्लस क्या कर दोगे? आप NFIA कर दोगे, और तो सहीम रहता है, यह आपका FC भी सहीम है, तो कुछ करने ही जोरुत है, आपने जो NDP at FC निकाला, उसमें बस एक NFIA टमस लेकर के उसको क्या कर देते हैं, आड़ कर देते रहा काम खतम हो जाता प्री बात समझे या नी समझे ले बच्चे बताई ज़रा कुशन कुछ किस तरीके का होगा आपके सामने आपके स्क्रीन पर जैसे आप देख सकते हैं यहां पर कुछ इस तरीके कुशन आपके पास में रहेंगे आप यहां पर चलिए कुशन इसमगर मैं डाल दूँगा तो आपके आचे क्लास से खुबसूरती बढ़ जाएगी ठीक है भईया पूछ कहा रहा है calculate national income by income method चलिए national income means क्या calculate करने आपको nnp at fc calculate करने लिए कहा रहा है भईया by income method तो भईया by income method में सबसे पहले सबसे पहले हम तो ndp at fc ही calculate करते हैं जो format के coding तो आइदम से सब कुछ कुछ भी mix मत कर ले ना first point composition of employee डूणेंगे बाकि जो पढ़ा हूए रहने दो नम्मर आगा सब देखेंगे भईया composition of employee है क्या composition of employee मिल गया बच्चे composition of employee मिल गया है composition of employee दो सुपचास मेरी बास समझे आप इसको असलिख सकते हैं पहले क्या फिफ्ट पॉइंट एसा लिख दीजिए पूर लिखनेंगे जोड़ता है clear है और जहां पर नीचे लिख देखेंगे साथा साथ टू फिप्टी क्लिए फिर्ट पॉंट अगर नहीं होता ना composition of employee तो फि सर्प्लस income from property and income from entrepreneurship income from property में क्या-क्या आ जाता है हमारा rent and royalty एक चीज़ है प्लस इंट्रस्ट दो चीज़ आ जाती है और वहां पर profit profit है तो अच्छी बात है नहीं तो इसको भी बना लेंगे ठीक है दिखते है पहले क्या-क्या income from property लेते है rent rent मेरे पास में है clear है plus rent है मेरे पास में और rent क्या है मेरे पास में 75 ठीक है और interest इंट्रस्ट भी है मेरे पास में मेरे दिमांग में सिस्टेमेटिक ओडर में चल रहा हूं इंट्रस्ट क्या है 25 तो प्लस इंट्रस्ट कहां पर 11 पर है तो जो बच्चे क्या है 25 खिक है clear । soul करते हैं यहां पर हम और रूपीज इंट्रस्ट इक्वल स्टू कितना जगा मेरे पास में यह 100 और 200 और 200 450 आ गया NDP at FC तो बस एक काम करना है NFIA इसमें एड़ करना है तो बस मैं NNP at FC और ये NDP at FC मेरे पास पर कितना है 450 करोड प्लस मैं क्या करूँगा NFIA NFIA को जड़ ध्यान से पड़ेंगे net factor income from abroad क्या है minus का 5 है तो यहाँ पर क्या होगा minus का 5 होगा क्लिर जी बरी बास समझे को डाउट भीया तो यहाँ पर मेरे पास में NNP at FC कितना आ गया ये फिर minus का 5 हो गया तो यह हो जाएगा 445 करोड बताओ भाईया हाँ या ना सौन्ज में आया या नहीं आया क्लिर जी बताए कि क्लिर है ओहो अच्छो या दिला यार एक गरबट तो कर दिया हमने इसमें हमने क्या करा मिक्स इंकम नहीं लिया बच्चे जो थर्ड पॉइंट था मिक्स इंकम कहा है कहा है मिक्स इंकम मिक्स इंकम उफ सेल इंप्लोइड वाले को ही मिक्स इंकम होती है द लिब पती जाले इसको सल इंपिलोइड बोलते हैं प्लस क्या होगा हमारा प्लस सेकेंड कितना है हमारा 35 और यह कितना होगा 450 480 480, clear जी, 480, और ये कितना हो जगा है मेरा, ये मेरा हो जगा, 480 करोड, अब सही है, clear जी, कोई डाउट, सचमे आ गया, आप बताए ज़रा, नेशनल इसनल कम निकालना आपको आया या ने आया, बताए ज़रा, कर पारे नुमेरिकल्स को ठीक है तो अभी हम आएंगे भी बहुत कुछ पढ़ेंगे यह बुरा आपका है क्या मैक्रों मैक्रों को मतलब भी नेशनल इंकम होता है हर जिए नेशनल इंकम हर चेप्टर नेशनल इंकम तो आएए पहले इंकम मेथड को हम प्रेक्टिस करेंगे इसको समझेंगे सीखेंगे अगली कक्षा में फिर हम एक्सपेंडिश्य मेथड पर जाएंगे सब चीजे हम जो है अपना करते चले जाएंगे ठीक है क्लिए रहे हैं और हां जी एक चीज और है कि आपका जो है रेफल इस समय जो चल रहा है आप वह जो था वह अभी भी हम नेश्टों कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे स्टेंट वैसी भी कॉईरी में है और आप जो है सिक्सी सेमेस्टर वाले आपके दोस्तों घ्राइंड होँगे जो कि आप से पूश्ते होंगे या फिर आप इसको घाइड करते होंगे तरहीं करते तो आप उसको गाइड रेफरल है वो आपको जो है वो आपको मिलेगा और जिस जो भी जिसके भी कांट्क्ट में अप उनको आप रेफरल जो है कांट करकर अपना रेफर लेजिए लेकिन नए student existing student नहीं होने चाहिए clear है जी मिलते हैं फिर next class में thank you thank you so much झाल